क्या निफ्टी फिर से गिरेगा? क्या 17,000 के लेवल, 16,500 के लेवल फिर से हम देख पाएंगे? बहुत सारे सवाल थे। इनफैक्ट मैं आपसे दस दिन से यही कह रहा हूं कि मार्केट में करेक्शन आना बहुत ज़रूरी है। हमारा market chart wise over expensive है। देखिए, मैं फंडामेंटल्स के ऊपर बात नहीं करता हूं, बहुत सारी ऐसी चीज़ें हैं जो मैं फंडामेंटल्स को देख के इग्नोर कर देता हूं। अगर कोई चार्ट मुझसे कहता है कि ये ऐसा होने वाला है, मैं उसके ऊपर ज़्यादा बिलीव करता हूं। और ऑलमोस्ट दस दिन से मैं आपसे थोड़ा सा डांट भी खा रहा हूं कि हमारा मार्केट आप हमेशा नेगेटिव बात करते हैं और मार्केट अभी और ऊपर जाएगा। ट्वेंटी थाउजेंड की बात होनी शुरू हो गई थी, नाइनटीन थाउजेंड की बात शुरू हो गई थी। लेकिन आपने नोटिस किया, हमने एक बात कहा था कि अगर एटीन थाउजेंड सिक्स हंड्रेड क्रॉस कर लेता है तो एक टच करेगा eighteen thousand nine hundred before going for a correction. देखिए, ये सारे के सारे जो लेवल्स होते हैं ना, ये फिबोनाची रिट्रेसमेंट्स के लेवल्स होते हैं। हम इन्हीं के बेस पे ट्रेड देखते हैं। जो भी आपको मैं बताता हूं उसमें मेरा कोई पर्सनल ओपिनियन नहीं होता। मेरा जो ओपिनियन होता है वो ये कहता है कि मार्केट हमारा जो चार्ट जो कह रही है वो हमारा ओपिनियन होता है और मैं उसी की बात से अकॉर्डिंगली बात करता हूं। वहां पे मेरे कहने से मार्केट अगर गिर जाता या राइज करता तो काश मैं रोज ही ऐसा करता कि आज बोलता मैं पुट ले लेता, आज बोलता बाय तो मैं बाय कॉल बाय कर लेता और पैसे बनते रहता। लेकिन ऐसा होता नहीं है, हमारे कहने से कुछ नहीं होता। लेकिन अगर हम कोई टेक्निकल एनालिसिस अच्छे से करें तो हम आगे के मूव को बखूबी समझ सकते हैं। चलिए कोई बात नहीं, वो मूव हमारे अगेंस्ट में जाए लेकिन हम उसके लिए प्रिपेयर तो रहेंगे। हमारे फेवर में जाएगा तो बड़ा पैसा कमाएंगे। लेकिन जैसे हम बात कर रहे थे अभी करेक्शन के बारे में, मार्केट और ऊपर चला गया तो वहां पर हमें क्या लगा कि मार्केट चलो अपना स्टॉप लॉस और ऊपर शिफ्ट कर लेंगे। तो आपको हमेशा नेक्स्ट लेवल के लिए तैयार रहना चाहिए। क्यों? क्योंकि आप ट्रेडर हैं, आप इन्वेस्टर नहीं हैं। इन्वेस्टर के लिए मार्केट जितनी बार गिरेगी उतनी बार नई अपॉर्चुनिटी लेकर आएगी, because हमारा मार्केट बना ही इस तरह से है, उसका जो स्ट्रक्चर है, उसकी जो वर्किंग है वो इस तरह से है कि मार्केट राइज ही करेगा, फॉल नहीं करेगा। और अभी अगर आपने नोटिस किया होगा, अब भर गया है, एक फॉल के बाद में पूरा पूरा जो है सोशल मीडिया भर गया है करेक्शन की बातें कर करके। और हम आपसे ये बात कह रहे थे दस पंद्रह दिन से, because आप पहले प्रिपेयर करते हैं, चार्ट को समझते हैं, तो आपको ये चीज क्लियर नजर आएगी। लेकिन क्या इतना ही काफी है? इतने कहने से क्या हमारे पास में कोई अच्छी मूवमेंट मिल जाएगी? नहीं। चलिए इस वीडियो में बात करेंगे कि हमारा मार्केट में और क्या फैक्टर्स हैं जिसको हम इनकॉर्पोरेट करके ये समझ सकते हैं कि हमारा एक्चुअल फॉल आने वाला है या नहीं आने वाला। चलिए बात करते हैं।
गाइस, मेरा नाम पवन शर्मा और आपका स्वागत है। इसमें अगर आप देखेंगे, और हाँ, अगर अभी तक आपने हमें सब्सक्राइब नहीं किया तो पहले जाके वीडियो को सब्सक्राइब कीजिएगा, फिर वीडियो में आगे बढ़िएगा। यहां पर अगर आप देखेंगे आपके सामने कुछ लाइंस नजर आ रही है मेरी स्क्रीन के ऊपर और एक कैंडल दिख रही है और आपके यहाँ पे फिबोनाची चार्ट दिख रहा है। अगर आप फिबोनाची चार्ट को मैं थोड़ा सा बड़ा करता हूं, लेट से इसको हम थोड़ा सा बड़ा कर देते हैं, तो यहां आप देखेंगे ये जो फिबोनाची चार्ट है ये आपको दिखा रहा है कि यहां पर हमारे पास that is coming around seventeen, sorry, eighteen four hundred का उसके पास सपोर्ट है। उसके बाद सीधा गिरेगा 17,000 पे एंड सो ऑन। तो जो सबसे टॉप में है तो लास्ट ट्रेडिंग सेशन में भी यहीं से उसने बाउंस किया था। अब अगर आप यहां देखेंगे ये जो टॉप लाइन है ये निफ्टी है, ये जो नीचे का है ये हमारा डाउ जोन्स है, फिर नैस्डैक है, हैंगशैंग है। तो अगर आपने ध्यान से यहां देखेंगे तो सारी की सारी ग्लोबल मार्केट हमारे अगेंस्ट में, मतलब हमारे अगर जो कंपैरिजन में डाउन है। हमारा मार्केट 11% राइज किया हुआ है। अगर आप देखेंगे 2%, माइनस 6%, माइनस 7%, which means हमारा मार्केट आउट परफॉर्म कर रहा है। पैसे का इनफ्लो बड़ा अच्छा था, डीआई ने काफी सपोर्ट किया और आप और हम तो हैं ही, रिटेल ट्रेडर्स ने तो काफी लंबे टाइम से मार्केट को होल्ड किया हुआ है। लेकिन जैसे हमारे आरबीआई गवर्नर ने कहा कि बहुत दिनों तक हमारा मार्केट शायद ग्लोबल मार्केट के अगेंस्ट में ना खड़ा हो सके। एग्जैक्टली ये सही बात है। आपको कभी-कभी कहते हैं ना कि सच कड़वा होता है, तो कभी-कभी इस टाइप की बातें कड़वी लगती हैं, सुनना पसंद नहीं करते हैं, लेकिन सुनना तो पड़ेगा, बात तो सच यही है। तो पहला पॉइंट अगर आप देखेंगे तो यहां पर ये चार्ट आपको नजर आ रहा है। इस चार्ट के बेसिस पे अगर आपने नोटिस किया होगा सारे के सारे हमारे ग्लोबल मार्केट हमारे अगेंस्ट में खड़े हैं। एक और चीज इसके अलावा और हम किस पे देखते हैं, हम ये देखते हैं गोल्ड में। तो देखिए गोल्ड बढ़ता शुरू हो गया है गाइस। इसको मैं बंद कर दूं आपके चार्ट को ताकि हम थोड़ा सा फोकस कर पाएं जो हम देख रहे हैं। देखिए गोल्ड में फिर से बढ़ोतरी शुरू हो गई है, गोल्ड ने फिर से राइज करना शुरू कर दिया है। मतलब जब भी निफ्टी में फॉल की बात आती है तो गोल्ड में हमें राइज देखने को मिलता है। पहला फैक्टर, पहला फैक्टर हम ग्लोबल मार्केट के अगेंस्ट में हाई पे खड़े हैं, ग्लोबल मार्केट वीक है। दूसरा फैक्टर गोल्ड की बात करते हैं तो गोल्ड ने राइज करना शुरू कर दिया है। तीसरा फैक्टर एक और दिखाता हूं मैं आपको। तीसरा फैक्टर है pharma, sorry not pharma, FMCG. ये क्या है? ये तो फाइनेंस है, रुकिएगा। यहां पर मेरे पास में I think ये एफएमसीजी है। एफएमसीजी में देखिएगा, एफएमसीजी में राइज आना शुरू हो गया है क्योंकि एफएमसीजी डिफेंसिव सेक्टर है। एक और पॉइंट आ गया। इसके अलावा अगर आप बॉन्ड यील्ड्स की बात करते हैं तो बॉन्ड यील्ड्स बढ़ने शुरू हो गए हैं। तो जब भी हमारे बॉन्ड यील्ड्स बढ़ते हैं तो पैसा कहां जाता है? पैसा डेट मार्केट में जाता है, because वहां पे ज्यादा रिटर्न मिलते हैं, वो सिक्योर रिटर्न होते हैं। मार्केट की फॉल का जो एक डर रहता है वो वहां नहीं रहता। आपने जितने में डाला है एटलीस्ट आपको वहां उतना मिलेगा, ये तो सिक्योरिटी है। और आप याद रखिएगा दो परसेंट भी बहुत बड़ा अमाउंट होता है बड़े अमाउंट के साथ में, तो अगर डेट बॉन्ड में जाएंगे तो वहां अच्छा रिटर्न हमें देखने को मिलेगा। तो सारे के सारे फैक्टर बात करें, एक और फैक्टर की बात करते हैं। यूके की मार्केट ऑलरेडी रिसेशन में जा चुकी है टेक्निकली, और यूएस का मार्केट की बात करें तो सारा का सारा फैक्टर क्या कह रहा है, सारा फैक्टर कह रहा है जल्दी ही फॉल आने वाला है, because अब बहुत हो गया है। और ये जो शुरुआत हुई है फ्राइडे के सेशन से, इसने ये भी बता दिया है कि हमारा मार्केट कहां जा रहा है। और इसमें अगर हम देखेंगे तो मैं आपको ऊपर दिखाता हूं निफ्टी के अंदर, अब ये हमने वो हटा दिया ना तो आपको चार्ट थोड़ा सा और क्लियर नजर आएगा। अब यहां पर चार्ट आपको ऐसा दिखाई देगा। देखिए यहां पर फिबोनाची रिट्रेसमेंट के अकॉर्डिंगली 18134 के आसपास एक हमारे पास सपोर्ट है। तो अभी कहां बाउंस किया था, लास्ट लास्ट बाउंस किया था कहां से, लास्ट बाउंस किया, सॉरी not 138, 18384, sorry not one, थोड़ा सा चश्मे से मुझे डिफरेंट लगा, यह है 18400। और अगर आप लास्ट हमारा लो देखेंगे तो वो कहां था लो हमारा, 410 का लो था। तो ये जो ऊपर का जो पिंक जोन है, ये पिंक जोन हमारा एक इमीडिएट सपोर्ट है। अगर पिंक जोन के नीचे सरका तो सीधा गिरेगा 18,000 पे, उसके बाद 17,800 के ऊपर। तो जब तक ये पिंक जोन के अंदर रहता है तब तक आप सोच सकते हैं कि मार्केट ठीक है, और जैसे ही नीचे गिरेगा समझ जाइएगा मार्केट ने गिरना शुरू कर दिया। और मार्केट जब 18,600 को क्रॉस कर चुका था तब से हम ये बात आपसे कह रहे हैं कि मार्केट में अब फॉल आना शुरू हो जाएगा। अपनी पोजीशन को सिक्योर करना शुरू कर दीजिए, अपने 50% प्रॉफिट बुक करना शुरू कर दीजिए। तो अब हम ब्रेस करें अपने आप को, और इस टाइम पे याद रखिएगा राइजिंग मार्केट में कोई भी पैसा कमा सकता है। इस टाइम जो पैसा कमाएगा ट्रेडर वही बनेगा, और सबको हम नहीं समझा सकते, आप समझिएगा। जो समझदार ट्रेडर होगा वो पैसा बनाएगा, और जो नहीं समझेगा वो पैसा उनको बनाने में हेल्प करेगा। भाई कोई तो चाहिए ना जो लूज करेगा, लूज करेगा तभी तो हम पैसा कमाएंगे। तो गाइज ये अगर एनालिसिस की बात करें तो आने वाले वीक में जब तक 18400 के ऊपर है मार्केट, और मैं अभी आपसे एक और बात बोलने वाला हूं, जितना राइज करे सेल करते रहिएगा, अच्छा प्रॉफिट मिलेगा। इनफैक्ट मैं पुट तो आपको यहां से बोल रहा हूं, जब ये एटीन सेवन के आसपास था पुट हमने तब से बाय करना शुरू कर दिया है, और हर बार वो मार्केट राइज करके थोड़ा सा वॉलेटाइल होकर हमारे लिए थोड़ा सा परेशानी खड़ी कर देता है। But technically we are now entering into recession, जल्दी ही हमें वो फॉल देखने को मिलेगा। तो गाइज uh, ये रहेगा हमारा नेक्स्ट वीक का आउटलुक। और जाने से पहले वीडियो को लाइक सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। और सॉरी मैं आपको फिर से एक नेगेटिव बात बता रहा हूं, लेकिन जो सामने दिख रहा है मैं आपसे वो बात करता हूं। देखिए शुगर कोटेड वर्ड डाल के आपका नुकसान करना वो मेरा मोटिव नहीं है। थोड़ा सा कड़वा रिलेशन रख लेते हैं, बट एटलीस्ट आप बाद में ये समझेंगे कि एटलीस्ट वहां पर अच्छा ना बोल के सबके अगेंस्ट में खड़े होके आपको वो तो बताया जो ठीक है। हो सकता है मैं गलत हूं, मार्केट है, मैं कोई मार्केट से ऊपर नहीं हूं, मार्केट मुझे कभी भी गलत साबित कर सकती है, बट जो सामने होता है मैं आपको वही बताता हूं। अब उसको आप पसंद नहीं करते तो थोड़ा समझिएगा, आगे चल के आप उस चीज़ को एक्सेप्ट कीजिएगा। बट मार्केट इज रूड, तो मार्केट रूड है तो हमें भी रूड होना पड़ेगा मार्केट के अकॉर्डिंगली। तो गाइज ये रहेगा हमारा नेक्स्ट वीक के लिए। And that's all for today guys, I will see you into my next video. Have a nice day, take care.